Good morning to all of you. Myself AK Singh and you are watching Futurzoneclasses. Future Zone Classes के इस प्लेटफॉर्म से ट्वेल्थ फिजिक्स एनसीईआरटी के according chapter number seven alternating current AC. आज हम लोग AC पढ़ने वाले हैं। बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है, थोड़ा कंफ्यूजिंग है, थोड़ा वेक्टर का कैलकुलेशन इसमें आता है, बट कुल मिलाकर के है बहुत मज़ेदार। अभी तक जो भी डाउट आता है कि क्यों जो इलेक्ट्रिक वाला प्लग होता है उसमें प्लग ऐसे या ऐसे किसी भी तरीके से घुसाए, यहाँ माइनस प्लस का कोई लोचा नहीं होता है, कैसे भी कर दे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट बैटरी वाले करंट में माइनस प्लस पहचानने पड़ते हैं। यूँ कहें कि Alternating current में एनोड और कैथोड डिफाइंड नहीं होता है। तो कैसे ये क्या-क्या करते हैं, क्या-क्या गुल खिलाते हैं, इनके बारे में step by step one by one करके सारे चीज़ों को देखेंगे अभी से लेके आने वाले दो चार पाँच लेक्चर में। तो वीडियो को प्रेम से पूरा देखें। Alternating current एक छोटा सा डिफिनेशन लिखा हुआ है। The current which magnitude and direction both changes periodically is called alternating current. मतलब समय के साथ इसका मैग्नीट्यूड भी चेंज होगा और डायरेक्शन भी चेंज होंगे। मीन्स कभी दिस तो कभी दिस, कभी ज़्यादा कभी कम, मैग्नीट्यूड भी वेरी कर रहा है और डायरेक्शन भी चेंज हो रहे हैं। ऐसे करंट को क्या बोलते हैं? Alternating current. और Alternating current का हमने न्यू डाल दिया था जिस दिन working principle of AC generator पढ़ाए थे, उस दिन बोले थे कि Alternating current में जो इंडक्शन होते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ ई, इसी का स्टार्टिंग हम लोग लेके करेंगे AC में। From previous discussion, previous discussion में हम लोग कहाँ देखे थे working principle of AC generator. From previous discussion, ये डिस्कशन कहाँ किए थे? Working principle of AC generator. वहाँ पर हमने एक ईएमएफ निकाला था, इंड्यूस्ड ईएमएफ, वो निकाले थे B A omega N sine omega T, सबको याद होगा, B A omega N sine omega T, जिसमें इस पूरे टर्म को, इस पूरे टर्म को हम मैक्सिमम, चूंकि हम जानते हैं कि यहाँ पर एक चीज़ गौर से आप देखो, वैसे मत लिखो आप यहाँ पर, ये इक्वेशन नंबर आप फर्स्ट किए। अब यहाँ पे हम कह रहे हैं फॉर मैक्सिमम ईएमएफ, For E max, E max, E max के लिए साइन ओमेगा टी का वैल्यू कितना होना पड़ेगा? For E max sine omega t must be equal to one. जानते हो कि साइन का मैक्सिमम वैल्यू कितना होता है? वन होता है। तो for E max sine omega t कितना होना पड़ेगा? वन। इसलिए जो ई मैक्स निकलेगा, ई मैक्स निकलेंगे वो हो कितना जाएंगे? B A omega N, B A omega N, यह है ई मैक्स। और इसको हम लोग बोल देते हैं ई नॉट, और इसको बोलते हैं peak value of E M F. E M F का क्या वैल्यू है? Peak value. तो अब पूरे बी ए डब्ल्यू एन जो ओमेगा एन अपने को दिख रहा है उसको ई नॉट बोल रहे हैं, और वो वैल्यू क्या है? उस ई एम एफ का मैक्सिमम वैल्यू। तो फर्स्ट को हम कैसे लिख सकते हैं? क्या हम पूरे फर्स्ट इक्वेशन को कैसे लिख सकते हैं? E is equal to E naught sine omega t, E is equal to E naught sine omega t, जहाँ पर ई नॉट क्या है? उस ई एम एफ का मैक्सिमम वैल्यू, और किसी टाइम टी पर ई एम एफ ई है। ये रहो इक्वेशन नंबर टू। अब कह रहे हैं if R be the resistance of the circuit, circuit का रेसिस्टेंस आर है, देन क्या हम इस दोनों साइड आर से डिवाइड कर दूं? अब क्या करें, divide, divided by R, divided by R to the both side, to the both side in equation second. Second equation में दोनों साइड क्या करो, आर से डिवाइड कर दो। ये वैल्यू क्या हो जाएगा, E by R is equal to E naught by R sine omega t. अब ई बाई आर क्या बन जाएगा, general current potential by resistance, current I is equal to E naught maximum voltage by resistance, तो ये क्या निकलेगा, मैक्सिमम करंट, जिसको फिर से बोलेंगे peak current, I naught sine omega t. I is equal to I naught sine omega t and E is equal to E naught sine omega t. ये आई नॉट क्या है, peak value of AC, AC alternating current का मैक्सिमम वैल्यू, और ये आई क्या है, current at any time t.
current at any time T, किसी टाइम टी का करंट I है और मैक्सिमम करंट I not है, और एक्चुअली इस आई नॉट का वैल्यू क्या है, ई not by are, और ई नॉट क्या है, बी ए ओमेगा एन, तो B A omega N by R का वैल्यू क्या हो जाएगा, आई not. That is यहाँ पर तुम्हें अगर आई नॉट खोजो तो आई नॉट क्या मिल रहा है, ई not by are, और ई नॉट क्या है, B A omega N, B A omega N by R. इसी टर्म को हम क्या बोलते हैं, आई नॉट बोलते हैं। I naught B A omega N by R. But अब अपने को B A omega N by R या बी ए ओमेगा एन पर काम नहीं करेंगे, E naught and I naught पे काम करेंगे। ई नॉट मतलब maximum E M F and I naught मतलब maximum current, peak value of current, peak value of E M F, इतना पहले नोट करें। अब चूंकि alternating current में समय के साथ लगातार करंट चेंज हो रहा है, जैसे जैसे आप टाइम इधर उधर कर रहे हो हर एक क्षण पे करंट का वैल्यू बदल रहा है। तो अगर हम पूरे एक साइकिल में, अब इसका अगर ग्राफ देखोगे, आप ग्राफ देखोगे T versus I, current versus, current versus time का ग्राफ, तो चूंकि साइन का ग्राफ बन रहा था, लगातार ऐसे ग्राफ चलेंगे जहां पर ये जो वैल्यू आपको दिख रहा है क्या है, मैक्सिमम वैल्यू, जिसको आप बोले हो आई नॉट, और इस तरीके से कंटिन्यूअसली ये पीरियोडिकली ग्राफ चलते रहेगा जैसे साइन का फंक्शन होता है वैसे। क्योंकि तुम्हारे पास I is equal to I naught sine omega T form में alternating current का वैल्यू दिख रहा है, और वैसे ही ये क्या है, निगेटिव में मैक्सिमम करंट है, माइनस आई नॉट, यहाँ पर करंट जीरो हो गया है, यहाँ पर करंट जीरो था ये, और ये पूरा टाइमिंग, ये एक कंप्लीट रिवॉल्यूशन, यही ना एक साइकिल है, वापस यही साइकिल फिर से रिपीट हो रहा है, फिर से यही साइकिल रिपीट हो रहा है। ये एक साइकिल का टाइम है जिसको हम लोग बोल रहे हैं कैपिटल टी, और ये रहा इसका time period, time period of cycle. Cycle का टाइम पीरियड कितना है, मतलब उस AC का टाइम पीरियड कितना है, कितना देर में वो एक रिवॉल्यूशन कर रहा है, एक साइकिल कंप्लीट कर रहा है, टाइम पीरियड यहाँ से यहाँ। तो ये क्या होगा, हाफ टाइम पीरियड टी, ये T by four, T by four, T by four, फिर से टी बाई फोर और टी बाई फोर मिला करके कंप्लीट एक टाइम पीरियड। तो ये रहा करंट वर्सेस टाइम का ग्राफ। वैसे ही अगर E M F versus time का ग्राफ प्लॉट करोगे तो E M F versus time, इसका भी कर्व कुछ ऐसा ही दिखाई देगा, जिसमें ये मैक्सिमम वैल्यू क्या दिखाएंगे, ई नॉट, और ये माइनस ई नॉट। फिर से ये पूरा एक साइकिल का time, time period capital T.
तो E naught versus I versus T का ग्राफ या ई वर्सेस टी का ग्राफ, दोनों ग्राफ या तो साइनसॉइडल होगा मतलब साइन का कर्व होगा, और या तो कॉस के कर्व होंगे। कैसे साइन या कॉस का कर्व बनते रहेगा हम दिखाएंगे आगे चल के अगले क्लास में, जब फेजर डायग्राम पढ़ेंगे, फेज डिफरेंस समझेंगे। क्लियर? पहले ग्राफ नोट कीजिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ देखो ये पॉजिटिव करंट है ना, ये पॉजिटिव करंट है, ये नेगेटिव करंट है, पॉजिटिव करंट है, वापस यहाँ नेगेटिव करंट बनेंगे, पॉजिटिव वोल्टेज है, नेगेटिव वोल्टेज है, पॉजिटिव वोल्टेज है, वापस यहाँ नेगेटिव वोल्टेज बनेंगे। तो लगातार यहाँ पर वैल्यू भी, चूँकि अगले ही क्षण ये एनोड है, ये कैथोड है, अगले ही क्षण ऊपर वाला फिर से, चूँकि हर एक क्षण ये current negative positive negative positive कर रहा है, तुरंत ये एनोड है कैथोड है, एनोड है कैथोड है, लगातार ये करंट एनोड कैथोड करते रह रहा है। मतलब एक सेकेंड में इसका जितना फ्रीक्वेंसी होगा उतना बार ये अपने एनोड और कैथोड को चेंज करेंगे। धीरे धीरे अभी और आगे क्लियर होगा, पहले आप इतना नोट करें। अब चूंकि AC में करंट लगातार समय के साथ चेंज हो रहा है, तो हम उसका एवरेज वैल्यू कितना लें, एवरेज वैल्यू ऑफ AC, एक छोटा सा हेडिंग डालेंगे, average value of AC in half cycle. Half cycle में एवरेज वैल्यू ऑफ AC अपने को निकालना है। मीन्स कुछ ऐसे इस तरीके से AC, ये हाफ साइकिल रहा, फिर ये हाफ साइकिल रहा, अब मिलके कंप्लीट साइकिल बन गया, और यही साइकिल लगातार रिपीट करता है ना, तो वैसे ही अपने को हाफ साइकिल में क्या निकालना है, एवरेज वैल्यू निकालना है AC का। हाफ साइकिल मतलब टाइम पीरियड के आधा टाइम पीरियड तक। क्लियर? देखो कैसे निकालेंगे। चूंकि आई अपने पास क्या है, I naught sine omega T. क्या आई को हम लिख सकते हैं D Q by D T? I को लिख सकते हैं बिल्कुल D Q by D T, ये किसी टाइम टी का आई है, is equal to I naught sine omega T. D Q is equal to I naught sine omega T D T. दोनों साइड इंटीग्रेट कर दो, तो डी क्यू का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, क्यू, आई नॉट कांस्टेंट थे, इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन करेंगे साइन ओमेगा टी का डी टी के रेस्पेक्ट में। कितना देर में कर रहे हो, हाफ साइकिल। हाफ साइकिल मतलब जीरो से लेकर के टी बाई टू तक, जीरो से लेकर के टी बाई टू तक हाफ साइकिल पहुंचा दिए ना। अगर जीरो से लेकर टी तक करते तो कहाँ जाता, कंप्लीट साइकिल। चलो हम आ गए हाफ साइकिल में।
तो Q is equal to I naught, integration करो, साइन ओमेगा टी का डिफरेंस इंटीग्रेशन क्या होता है, माइनस कॉस ओमेगा टी, और जो टी का कोएफिशिएंट होता है वहाँ से उतना डिवाइड हो लेता है। जो लोग इंटीग्रेशन पढ़ लिए होंगे समझ आ रहा होगा, जो लोग नहीं पढ़े हैं इंटीग्रेशन पढ़ेंगे समझ आएगा। साइन ओमेगा टी का integration minus cos omega t, और जो टी का कोएफिशिएंट होता है उतना से डिवाइड हो लेता है। कहाँ से कहाँ, जीरो से टाइम पीरियड के आधा, जीरो से टी बाई टू तक इंटीग्रेशन करना है। क्यू माइनस को बाहर कर दो, minus I naught by omega, value क्या बचे, कॉस ओमेगा टी, कहाँ से कहाँ, जीरो से टी बाई टू तक। आगे आ जाओ आप, Q is equal to minus I naught by omega, अब लौटाओ upper limit minus lower limit, value क्या हो जाएगा, cos omega capital T by two, time की जगह पर क्या डालना है, टी बाई टू, और minus cos omega into zero, cos omega into zero, तो omega into zero zero, cos zero one होता है। Q minus I naught by omega into, एक चीज़ आप जानते हो ओमेगा क्या होता है, two pi by T, omega होता है टू पाई बाई टी। तो क्या यहाँ से आप ओमेगा इंटू टी का वैल्यू, ओमेगा इंटू टी का वैल्यू टू पाई डाल सकते हो? ये फॉर्मूला पढ़े हो, ओमेगा होता है two pi by T, omega into T के जगह पर क्या डाल सकते हो, two pi, omega into T, तो ओमेगा टी बाई टू निकाल दो यहाँ से, omega T by two, omega into T by two का वैल्यू क्या हो जाएगा, पाई। तो यहाँ क्या हम डायरेक्टली वैल्यू डाल सकते हैं, cos pi omega into T by two, इसको साइड में आप लिख लोगे, इधर मेरे पास स्पेस नहीं है, minus cos zero, Q is equal to minus I naught by omega into cos pi minus one minus cos zero one, minus one minus one minus two into minus one plus two, Q का वैल्यू क्या निकल गया, two I naught by omega, Q निकल गए two I naught by omega. और कितना देर का टाइम है ये, हाफ टाइम पीरियड का, हाफ साइकिल का, इसलिए आई अगर एवरेज निकालेंगे तो क्या होगा, क्यू बाई टी, टी कितना, T average, Q by T, Q तुम्हारा कितना है, two I naught by omega, और टी कितना है, T by two, T by two, और टाइम की जगह पर हम डाल सकते हैं टू पाई बाई ओमेगा, डालो two I naught by omega average charge, अब बाई टाइम कितना है इसको डालो आप ऊपर कर दो टू को, this divided by T by two, two पर चले जाएंगे, टू, अब बाई टी की जगह पर क्या डाल सकते हैं, two pi by T, two pi by capital, sorry T की जगह पर two pi by omega, two pi by two pi अब बाई ओमेगा, तो ओमेगा चला जाएगा ऊपर, तो टू से टू कैंसिल, और यहाँ गौर से देखो स्पेस कम होने के कारण क्यू का वैल्यू कितना है, two I naught by omega, two I naught by omega डाल दिए इंटू टी बाई टू, ये वैल्यू ऐसे लिखा जाएँगे two I naught by omega और इंटू टी बाई टू, और omega into T, omega into T की जगह पर क्या डाल सकते हैं, two pi, omega into T की जगह पर डाल सकते हैं टू पाई, तो टू फोर आई नॉट, यहाँ वैल्यू कितना हो जाएगा फोर आई नॉट, अब बाई ओमेगा टी के जगह पर, ओमेगा टी के जगह पर डाल सकते हैं two pi, two pi, two से टू मरतबे कट जाएँगे, फाइनली अपना I average कितना बचेगा, I average बचेंगे two I naught by pi, two I naught by pi. तो एक AC के हाफ साइकिल में एवरेज कितना करंट फ्लो हो रहा है, two I naught by pi, ध्यान देना हाफ साइकिल में, और हाफ साइकिल में चार्ज कितना फ्लो हो रहा है, two I naught by omega, two I naught by omega charge flow हो रहा है और two I naught by pi average current flow हो रहे हैं ओवर हाफ साइकिल। नोट करेंगे। यहाँ पर रिटर्निंग हम किए हैं, कुछ किए नहीं है, इस चीज़ों को इंटीग्रेट किए, जनरल चार्ज निकाल दिए, सब कुछ हाफ टाइम के लिए कर रहे हैं, साइकिल के आधा के लिए। ये रिलेशन आप पढ़े हो, omega two pi by T, omega T by two की जगह पर पाई डाल दिए, ओमेगा टी बाई टू की जगह पर पाई डाल दिए, cos pi minus one, cos zero minus one, minus two, two I naught by omega हो गया। इसको टाइम से डिवाइड करना है, बट कौन सा टाइम, हाफ टाइम के लिए आप डिस्कस कर रहे हो, हाफ साइकिल का टाइम डिवाइड किए two I naught by pi. Calculation यहाँ पर गंदा थोड़ा हुआ था, खुद से लिखोगे। अब एक सा-, अगला हेडिंग डालो, average value of AC in complete cycle, या इसको बोलेंगे इन फुल साइकिल। अगला हेडिंग आप average value of AC in full cycle, complete cycle मतलब यहाँ पर टाइमिंग कितना हम लेंगे, टाइम लेंगे एक पूरा टाइम पीरियड टी के बराबर का टाइम लेंगे। एक कंप्लीट साइकिल में कितना चार्ज फ्लो होगा, कितना करंट फ्लो होंगे, काम वही करेंगे। यहाँ इंटीग्रेशन किए थे जीरो से टी बाई टू तक, यहाँ इंटीग्रेशन करेंगे जीरो से टी तक, बस।
I is equal to अभी क्या है आपके पास equation, I naught sine omega t. I को लिख रहे हो d Q by d t is equal to I naught sine omega t, d Q का value I naught sine omega t d t, integrate करो दोनों साइड, डी क्यू का इंटीग्रेशन क्यू, और एक कंप्लीट साइकिल में मतलब जीरो से टी के लिए इंटीग्रेशन कर रहे हो, आई नॉट कांस्टेंट है, साइन ओमेगा टी का integration minus cos omega t by omega, integration over zero से t. Q is equal to minus I naught by omega बाहर कर दो, cos omega t minus cos zero, upper limit और minus lower limit, omega into t, t की जगह पर जीरो डालना है, पूरा टर्म कर देगा जीरो। क्यू का वैल्यू निकल गया। आगे यहाँ पर आ जाओ आप, Q is equal to minus I naught by omega into cos omega, और टी के जगह पर डाल सकते हैं two pi by omega, two pi by omega, क्यों, माइनस कॉस जीरो वन। ये कहाँ से डाल दिए, क्योंकि अपने पास रिजल्ट होता है time period, time period two pi by omega या omega is equal to two pi by time period, तो टाइम पीरियड के की जगह पर डाल दिए two pi by omega, omega से omega cancel, Q is equal to minus I naught by omega into cos two pi, cos two pi मतलब कॉस जीरो, कॉस जीरो का value one minus one, one minus one zero, पूरा चार्ज फ्लो क्या हुआ जीरो। अगर चार्ज फ्लो जीरो हुआ इसलिए आई एवरेज क्या निकालोगे, Q by T, Q zero by time period T, total value zero. अब ध्यान देना, किसी भी साइकिल में AC के लिए एवरेज चार्ज जीरो और एवरेज करंट भी जीरो फ्लो होता है। ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं कि in any AC total charge flow in a complete cycle zero, total current in complete cycle zero, but half cycle में कितना चार्ज फ्लो हो रहा था, two I naught by omega का, और हाफ साइकिल में करंट कितना बन रहा था, two I naught by pi का। तो average value of AC in half cycle और इन फुल साइकिल हमने आज देखा और AC के बारे में कुछ बेसिक टर्म्स जाने। नेक्स्ट क्लास में फिर किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए ओके बाय।